हेलो दोस्तों, काफ़ी दिनों बाद आज आप लोगों के सामने रूबरू हो रहा हूँ और अब कक्षाएं जो है निरंतर चलेंगी और ख़ासकर आप लोगों आप लोगों के जो पेपर, ख़ासकर फायरमैन या फिर ग्रुप डी या फिर एनटीपीसी अन्य एग्ज़ाम आप लोगों के हैं, ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक तो फ़िलहाल पंद्रह से बीस दिन के अंदर में ही कराने की कोशिश करेंगे। और रही बात आप लोगों की तैयारी की, तो हमें पूरा एहसास होता है क्योंकि आप लोग अच्छे मन से और ईमानदारी से जुड़े हुए हैं। अपनी मेहनत बना के रखिएगा ताकि आप सफल हो जाएं परीक्षा में। आपकी बार बहुत हुआ, आपकी बार कुछ करना है और इसी मन से करिएगा कि ताकि कुछ आप बन जाएं, सफल हो जाएं। ठीक है, तो आज हम आप लोगों को नया टॉपिक बना पढ़ाने चल रहे हैं, पासा dice, जिसे इंग्लिश में dice बोलते हैं और हिंदी में इसे पासा बोलते हैं। आप लोग भी ये जानते होंगे, जो महाभारत वगैरह देखे होंगे, जानते होंगे कि प्राचीन काल में ही पासा का शुरुआत हुआ था, जब कौरव और पांडवों में लड़ाई छिड़ी हुई थी। तो रही बात पासा की, तो पासा के इतिहास तो प्राचीन कालों से ही चलते चले आए। ठीक है, तो पासा पासा है क्या, तो हम देखते हैं पासा एक कैसा चित्र है। पासा है एक पासा है एक थ्री डी चित्र। पासा एक थ्री डी चित्र है, थ्री डी चित्र है। पासा एक थ्री डी चित्र है। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए कि पासा एक ऐसा चित्र है कि आप किसी भी एंगल से उसे देखिएगा तो अधिकतम आप उसके तीन ही पार्ट को देख पाएंगे। अगर उसके तीन ही पार्ट को आप देख सकते हैं तो ऐसे चित्र को आप कैसा चित्र कहते हैं? थ्री डी थ्री डी चित्र। यानी आप इसे कह सकते हैं त्रिविमीय चित्र। इसे आप त्रिविमीय चित्र भी कह सकते हैं। ठीक है, ये आपका काफ़ी बार पेपरों में यही पूछा गया है कि पासा कैसा चित्र है, तो पासा थ्री डी और या त्रिविमीय चित्र है। ठीक है, अब इसका अगला पॉइंट क्या आता है? अगला पॉइंट आता है कि पासा में कुल कितने फलक होते हैं या सतहें होती हैं। तो पासे में कुल पासे में में कुल छः फलक होते हैं। पासे में कुल छः फलक होते हैं। पासे में कुल छः फलक होते हैं। रही बात अब पासे में और के और भी कुछ होते होंगे। ठीक है, अगर पासे में कुल छः फलक हो गए तो रही बात अब कोनों की आ गई, यानी कोना जिसे आप कहते हैं। ठीक है, तो पासे में पासे में कुल कोनों की संख्या कोनों की संख्या आठ होती है, आठ होती है। ठीक है, रही बात अगली पॉइंट पे चलते हैं हम। तो देखिएगा, पासा एक थ्री डी या त्रिविमीय चित्र है। पासे में कुल कितने फलक होते हैं? तो छः फलक होते हैं। पासे में कुल कोनों की संख्या कितनी होती है? तो आठ होती है। अब अगला पॉइंट आपका यहीं पे बनता है कि पासे में पासे में कुल किनारों की संख्या, कभी-कभी प्रश्न में ये भी पूछ लिया जाता है कि पासे में कुल कितने किनारे होते हैं। ठीक है, तो पासे में कुल किनारों की संख्या, पासे में कुल किनारों की संख्या, ठीक है, टोटल होती है बारह। ठीक है, तो पासा कैसा चित्र है? थ्री डी चित्र है, या आप कह सकते हैं इसे त्रिविमीय चित्र। ठीक है, अब पासे में कुल कितने फलक होते हैं? तो छः फलक होते हैं। पासे में कुल कोनों की संख्या कितनी होती है? आठ होती है। पासे में कुल किनारों की संख्या कितनी होती है? बारह होती है। ठीक है, ये चार पॉइंट आपके रहे। ठीक है, फिर हम आगे इसको विस्तृत बताने चलना है कि ये त्रिविमीय चित्र ऐसा क्यों है। ठीक है, हम आपको चित्र के माध्यम से समझाएंगे। ठीक है, चलिए दोस्तों, हम लोग देखते हैं कि पासा, तो पासा बनाने का थोड़ा सा तरीका भी देखिएगा आप। ठीक है, जैसे आप लोग वर्ग बनाते हैं, ये रहा आपका वर्ग, अभी एक ही वर्ग हुआ। ठीक है, अभी इसी में दूसरा वर्ग बना दीजिए। अब आप दूसरा वर्ग बना देते हैं। ठीक है, अब रही बात इनके कोनों को मिला दीजिए, ये आपका पासा हो गया। अब इनके कोनों को मिला दीजिए, ये आपका पासा बन गया। अब आप इसे किसी भी एंगल से देखेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम आप देख पाएंगे तो इसके तीन ही फलक देख पाएंगे। अगर आप इसके तीन ही फलक देख पाएंगे तो ऐसे चित्र को आप कैस, कैसा चित्र कहते हैं? थ्री डी या त्रिविमीय चित्र कहते हैं। ठीक है, अब अगर इनके नाम रखे जाएं A B C D E F G H, तो आप देख रहे हैं इसमें कुल कितने कोने हुए, तो एक ये और एक ये और एक ये और एक ये, चार हुए, फिर पाँच, फिर छः, फिर सात, फिर आठ। तो टोटल कोनों की संख्या कितनी हुई? आठ हुई। ठीक है, अब रही बात किनारों की बात की जाए, अगर किनारों की बात की जाए तो आप एक देखते हैं कि एक किनारा बनता है ए सी। रही बात दूसरे किनारे की बात करें तो दूसरा किनारा बनता है ए बी, दूसरा किनारा आपका बनता है ए बी, और तीसरा किनारा बनेगा बी डी, तीसरा किनारा आपका बी डी बनेगा और चौथा किनारा आपका सी डी, सी डी। ठीक है, अभी तो टोटल देख रहे हैं हम चार ही किनारे हुए, अभी और भी देखते हैं किनारों की संख्या कितनी आ रही है। तो एक किनारा ये भी हो जाएगा ए और जी, ए जी। अब अगला देखते हैं बी और एच, बी एच। अगला देखते हैं जी ई, जी ई। अगला देखते हैं हम, <clears throat> अगला देखते हैं सी ई, यानी आप इसे ई सी भी कह सकते हैं। ठीक है, अभी कितने हुए, चार चार आठ, अभी चार बच रहे हैं। चार कौन कौन से हैं ये भी देख लेते हैं। तो आप देखते हैं तो डी और एफ, डी एफ। ठीक है, अब आप देखिएगा ई एफ, ई एफ, और भी देखिएगा एच एफ, एच एफ, और भी हैं। ठीक है, तो और भी देखते हैं कहीं पे आपका बी एच हो गया, जी ई हो गया, जी एच भी हो गया, जी एच नहीं हुआ है, तो यही आपका बच रहा है जी एच। ठीक है, तो कुल कितने हुए, चार यहाँ, चार यहाँ, चार यहाँ, तो टोटल किनारों की संख्या कितनी हुई, बारह हुई। तो ठीक है, कोनों की संख्या आपका आठ और किनारों की संख्या बारह। रही बात, इतनी सी बात है। अब आगे हम चलते हैं कि पासा, तो पासा मुख्यतः कितने प्रकार के होते हैं, तो पासा मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। एक कैसा पासा, मानक पासा, और दूसरा साधारण पासा। सभी को पता होगा, लेकिन इसके अंदर भी क्या-क्या बातें हैं उसको भी हम आज देखेंगे। और अच्छे से पढ़ाई करिएगा, पूरे मन से ईमानदारी से पढ़ाई करिएगा, ताकि आप आने वाले समय में जितने भी पेपर दें और सब में आप अव्वल दर्जे में पास हों, ताकि आप के जितने भी गुरुजन होंगे, बचपन से पढ़ाए होंगे, उनको भी अपने आप में गर्व होगा कि आप एक अच्छे स्टूडेंट हैं और आप ईमानदारी से मेहनत किए हुए हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों हम देखते हैं कि पासा कितने प्रकार के होते हैं। मुख्यतः पासा, पासा रही बात पासे की, तो पासा मुख्यतः, मुख्यतः पासा दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से, मानक पासा, मानक पासा और दूसरा आपका साधारण पासा, दूसरा आपका साधारण पासा। एक बनता है मानक पासा और दूसरा बनता है साधारण पासा। अब मानक पासा क्या होता है, ठीक है, तो मानक पासा ऐसा पासा, मानक पासा ऐसा पासा जिनके जिनके किन्हीं दो निकटवर्ती सतहों का योग, किन्हीं दो निकटवर्ती सतहों का योग सात ना हो, सेवन, जिसे आप सेवन कहते हैं, किन्हीं दो किन्हीं दो निकटवर्ती निकटवर्ती सतहों का योग, सतहों का योग योग सेवन ना हो, वो कैसा पासा होगा? वह मानक पासा होगा। अब आइए साधारण पासा में देखते हैं। मानक पासा, मानक पासा हो गया कि किन्हीं दो निकटवर्ती सतहों का योग सात ना हो। अब आइए आप चलते हैं साधारण पासा की तरफ। तो किन्हीं किन्हीं दो निकटवर्ती दो निकटवर्ती सतहों का योग, सतहों का योग का योग सात हो। अब आप इसमें ही देख लेते हैं कि मानक पासा क्या है, साधारण पासा क्या है। रही बात ये सात की, तो जिस जिन किन्हीं दो निकटवर्ती सतहों का योग सात आ जाए, आप उसे तुरंत जानिएगा कि वह कैसा पासा है, साधारण पासा है। अब किन्हीं दो निकटवर्ती सतहों का योग सात ना हो तो आप उसे कहेंगे वह कैसा पासा है, मानक पासा है। इसे याद करने का यही तरीका थोड़ा सा ध्यान देंगे, इसी सात को इसी साधारण से, ठीक है, सा सा से सात और सा से साधारण, तो आप इसे याद भी कर सकते हैं कि किन्हीं दो निकटवर्ती सतहों का योग सात हो तो वह सा से साधारण पासा होगा, और किन्हीं दो निकटवर्ती सतहों का योग सात ना हो तो आप उसे मानक पासा कहते हैं। अब आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि अगर मानक पासा होगा तो उसमें पूछा जाएगा कि किन्हीं भी सतह का विपरीत पूछ लिया जाएगा, तो उसे आप निकाल निकालेंगे कैसे, ये मानक पासे का नियम कैसे चलता है। तो मानक पासा का नियम आप देख देखिए यहाँ पे, तो हम एक पासा बना रहे हैं आपको, ठीक है, इस पासे को देखिएगा। अब आप देखिएगा, एक सतह पे तीन रखा गया, दूसरे सतह पे एक रखा गया, तीसरे सतह पे पाँच रखा गया। अब आप इन्हें किन्हीं भी दो निकटवर्ती सतहों को जोड़िएगा तो सात नहीं आएगा। आप देखेंगे तीन प्लस एक करेंगे कितना आया भैया, चार आया, ठीक है। वैसे आप एक प्लस पाँच करेंगे तब भी कितना आएगा, छः आएगा। तीन प्लस पाँच करेंगे आपका आठ आएगा। आप बताइए किन्हीं दो निकटवर्ती सतहों को जोड़ने पे सात आया, नहीं आया ना, तो ये नहीं आया, इसलिए यह कैसा पासा होगा, मानक पासा होगा। लेकिन पूछा जाएगा आपके प्रश्न में, आपके प्रश्न में पूछा जाएगा कि तीन का विपरीत बताइए, तो अगर तीन का विपरीत आपको निकालना हो, तीन का विपरीत आपको निकालना हो तो आप सीधा सा करिएगा कि जिसका भी विपरीत निकालना हो उसे सात में से माइनस कर दीजिएगा। तो यानी तीन का विपरीत सात माइनस तीन निकल के आया आपका कितना, चार। अब वैसे पूछ लिया जाए पाँच का विपरीत, पूछ लिया जाए पाँच का विपरीत, पूछा जाए पाँच का विपरीत, तो अगर पाँच का विपरीत पूछा जाए तो आप कहेंगे सात माइनस पाँच यानी दो। ठीक है, आप यहाँ देखिएगा अगर एक का विपरीत पूछा जाए, एक का विपरीत पूछा जाए तो आप कहेंगे सात माइनस एक बराबर कितना, छः। ये रहा मानकता के नियम। ठीक है, इसे ही आप मानकता का नियम कहते हैं कि कोई भी पासा अगर अकेला पासा दिया हो और उसमें पूछा जाए किन्हीं सतहों का विपरीत पूछा जाए तो आप देखेंगे कि वह कैसा पासा मानक है या साधारण। अगर वह मानक रहा तो आप उस सतह को सात में से माइनस कर देंगे तो उसका विपरीत निकल के आपका आ जाएगा। अब चलिए हम साधारण पासा की तरफ चलते हैं। ठीक है, मानक पासा अच्छे से समझ में आया होगा। ठीक है, आइए हम साधारण पासा की तरफ चलते हैं। तो ये कहता है कि किन्हीं दो निकटवर्ती सतहों का योग सात हो। तो आप देखिएगा ये आपका एक पासा रहा। ठीक है, इसमें आप देखिएगा तीन चार पाँच, ठीक है, तीन चार पाँच, ये रहा आपका साधारण पासा। ठीक है, ये कैसे देखें आप साधारण पासा है। आप देखिएगा किन्हीं दो निकटवर्ती सतहों का योग सात आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो आप देखिएगा तीन में चार जोड़ेंगे कितना आया भैया, सात आया। आप वैसे यहाँ पे देखिएगा चार प्लस पाँच करिएगा, चार प्लस पाँच करिएगा हो जाएगा नौ आपका, और तीन प्लस पाँच करेंगे तो हो जाएगा आठ। आप देखिए किन्हीं दो निकटवर्ती सतहों का योग सात आना चाहिए, ये आपका साधारण पासा कहता है। तो आप देखिए एक का योग सात आया कि नहीं आया, तो ये कैसा पासा हो गया, साधारण पासा हो गया। अब इसमें पूछा जाएगा कि तीन का विपरीत बताइए, तो साधारण पासा, तो साधारण पासा का नियम ये कहता है कि किन्हीं भी सतह का विपरीत पूछा जाए, किन्हीं भी सतह का विपरीत पूछा जाए तो वह सतह हो जाएंगे उनके विपरीत जो सतह उपलब्ध नहीं है, ठीक है, जो विलुप्त हैं। तो आपको पता भी है कि पासे में कुल कितने सतह होते हैं, छः सतह होते हैं। तो कौन कौन सी सतह पता है, तीन, चार और पाँच, इतना सतह पता है। अगर इसमें तीन का विपरीत पूछ ले, तीन का विपरीत आपको आपसे पूछा जाए तो आप क्या कहेंगे, तो आप कहेंगे एक या दो या छः। ठीक है, इसमें इन तीनों में से, इन तीनों में से कोई भी इसका विपरीत हो सकता है, ये हम पता नहीं कर सकते साधारण पासा में खासकर। ठीक है, अगर ये मानक पासा होता तो आप सात में से माइनस कर सकते थे, लेकिन यह साधारण पासा है इसलिए किन्हीं भी सतह का विपरीत पूछा जाए तो जो सतहें हमें नहीं दिखती उनमें से कोई भी उनका विपरीत हो सकता है। ऐसे इसका पाँच का विपरीत पूछ लिया जाए, पाँच का विपरीत पूछा जाए तो आप यही फिर हो जाएगा एक या दो या छः। ठीक है, अगर तीन चार का विपरीत पूछा जाए, चार का विपरीत पूछा जाए तो आप कहेंगे एक या दो या छः। ठीक है, साधारण पासा भी आप जान गए और मानक पासा भी आप जान गए। अब रही बात क्वेश्चन कहाँ कहाँ से कैसे कैसे टाइप से बनते हैं। ठीक है, तो आप मानक पासा और रही बात साधारण पासा, ये दोनों को आप अच्छे से समझ लिए होंगे तो टाइप भी करने में आसानी होगी। ठीक है, हम टाइप पे चलते हैं। चलिएगा दोस्तों, हम देखते हैं टाइप, पासे का टाइप। तो पासा, तो आप पहला टाइप इसका बनता है जब, जब पासे की, जब पासे की एक, एक स्थिति, एक स्थिति दी गई हो, दी गई हो, ठीक है, जब पासे की एक स्थिति दी गई हो, ठीक है, तो आप उसमें सबसे पहले देखिएगा, हम कुछ बातों को लिख दे रहे हैं ताकि आप अपनी कॉपी में या फिर दिमाग में भी नोट कर सकें। ठीक है, तो चलिएगा, जब पासे की एक स्थिति दी गई हो तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, तो जब पासे की, पासे की एक स्थिति, एक स्थिति दी गई हो, दी गई हो तो हम, हम देखेंगे कि, तो हम देखेंगे कि, हम देखेंगे कि, कि वह पासा मानक है या मानक है या मानक या साधारण, मानक है या, या साधारण है। अगर, अगर पासा मानक पासा हो तो, मानक पासा हो तो, हो तो, हो तो हम मानकता के नियम, मानकता के नियम का पालन करेंगे, पालन करेंगे। अगर वह वह अगर वह साधारण पासा हो तो, साधारण पासा हो तो हम साधारण पासा वाला नियम पालन कर पालन कर उत्तर प्राप्त कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, इतनी सी बात है। ठीक है, जब पासे की एक स्थिति दी गई हो तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, आप देखेंगे कि वह पासा कैसा पासा है, मानक या फिर साधारण। अगर वह पासा मानक पासा हो, अगर वह पासा मानक पासा हो और किसी भी सतह का विपरीत पूछा जाए तो आप क्या कहेंगे, आप क्या करेंगे, आप करेंगे मानकता के नियम के तरीके से या मानकता के नियम का पालन करके आप उसका उत्तर प्राप्त कर सकते हैं। अगर वह पासा साधारण पासा रहा, अगर वह पासा साधारण पासा रहा तो आप साधारण पासा वाला नियम पालन करके उत्तर प्राप्त कर लेंगे। अब देखते हैं कि हम कुछ क्वेश्चन रखते हैं, दो से तीन क्वेश्चन, ज़्यादा नहीं, क्योंकि आप को बुक में भी क्वेश्चन मिल जाएंगे। हम यहाँ कॉन्सेप्ट पढ़ा रहे हैं, जितना जल्दी हो सके इतना जल्दी हम इसे पढ़ा के ख़त्म कर देंगे, दो क्लास में इसे ख़त्म कर देंगे पासे को। तो आज और कल दो दिन क्लासें चलेंगी और पासा एकदम ख़त्म होगा। तो इसके हम दो क्वेश्चन रखते हैं, एक मानक पासा का रखते हैं, एक साधारण पासा का रखते हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों, आपके सामने पहला सवाल रहा, पहला सवाल आपके सामने रहा, ठीक है, पहला सवाल आपके सामने रहा कि पासे की एक स्थिति दी गई, ठीक है, पासे की एक स्थिति दी गई है जो कुछ इस तरीके से, जो कुछ इस तरीके से, और पूछा गया पाँच का विपरीत, पाँच का विपरीत पूछा गया, पाँच का विपरीत। दूसरा पासा आपके सामने इस तरीके से रहा, दूसरा पासा आपके सामने इस तरीके से रहा, इसमें पूछा गया एक का विपरीत, इसमें एक का विपरीत पूछा गया। तो अगर जब सिंगल पासा या एक पासा दिया गया हो या पासे की एक स्थिति दी गई हो तो आप सबसे पहले देखेंगे कि वह पासा मानक पासा है या फिर साधारण पासा। तो आपको पहला पासा कैसा दिख रहा है, देखने में दिख रहा होगा कि आप तीन और चार को जोड़ेंगे तो क्या प्राप्त होगा, सात प्राप्त होगा। अगर ये सात प्राप्त हो गया तो ये पासा कैसा पासा, साधारण पासा। तो इसमें पाँच का विपरीत आप क्या कह सकते हैं, जो भी जो सतहें ना दिख रही हों, तो कौन कौन सी सतहें नहीं दिख रही हैं, एक या दो या छः। ठीक है, पाँच का विपरीत एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है या छः भी हो सकता है, तो तीनों में से कोई भी हो सकता है। ठीक है, रही बात अब इस वाले पासे में एक का विपरीत पूछा है, इस वाले पासे में एक का विपरीत पूछा है, तो इस ये पासा कैसा पासा दिख रहा है। ठीक है, आप तीन और एक को जोड़ रहे हैं तो चार प्राप्त हो रहा है, पाँच और तीन को जोड़ेंगे तो आठ प्राप्त होगा, और पाँच और एक को जोड़ेंगे तो छः प्राप्त होगा, यानी सात प्राप्त नहीं हो रहा है। तो ये कैसा पासा है, मानक पासा है। तो अगर एक का विपरीत पूछ ले तो सात माइनस आप एक कर देंगे, क्या प्राप्त होगा, छः, यानी एक का विपरीत क्या हुआ, छः। आइए हम दूसरे टाइप पे चलते हैं। जब पासे की दो स्थिति दी गई हो, हम दूसरे वाले पे चलते हैं, दूसरे टाइप पे चलिएगा। हम इसी में देखते हैं, जब ये दूसरा टाइप आपका बनता है, टाइप टू, टाइप टू, ठीक है, टाइप टू, जब पासे की दो स्थिति दी गई हो, जब पासे की दो स्थिति दी गई हो, तो इसमें बाबू, इसमें आपके चार टाइप से प्रश्न आपके बन सकते हैं। इन चारों टाइप को आप देखिएगा। ठीक है, हम चारों टाइप को बता रहे हैं। पहला टाइप आपका बनने बनेगा जब संगत सतह पे, जब संगत सतह पे पर अंक अंक समान हो, समान हो, ठीक है, अंक समान हो। ठीक है, दूसरा टाइप आपका बनेगा जब किन्हीं किन्हीं दो सतहों के अंक, सतहों के अंक समान हो, समान हो।
तीसरा आपका इसी में बनेगा चक्रीय नियम, चक्रीय या चक्रीय या घूर्णन का नियम, ठीक है। मतलब जब पासे की दो स्थिति दी गई हो तो आप चार माध्यमों से ही सवाल को हल कर सकते हैं, बाकी अन्य कोई माध्यम नहीं बनता, अन्य कोई टाइप भी इसमें नहीं बनता। चार टाइप से आप सवालों को कर सकते हैं। तो यहाँ देखिएगा चौथा टाइप आपका क्या बनेगा, जब किन्हीं किसी का भी किसी जब किसी का अंक समान ना हो, समान ना हो, यानी जब को, कोई भी सतह के अंक एक दूसरे के समान ना हो तो आप इस तरीके वाले को फॉलो करेंगे। अभी इस तरीके में हम थोड़ा बताएंगे इसको, ठीक है। तो हम पहला टाइप चलते हैं, जब संगत सतह पर अंक समान हो, तो हम इस पे चलते हैं। अभी पहले टाइप पे चलते हैं, फिर दूसरा बताएंगे, तीसरा, फिर चौथा। चलिए दोस्तों हम देखते हैं कि इसके पहले टाइप पे, तो इसका पहला टाइप किस तरीके से प्रश्न बनता है। तो प्रश्न आपका बनेगा, एक पासा आपका ये होगा और एक पासा आपका ये होगा। जब दो पासे दिए हों और संगत सतह पे अंक समान हो, संगत सतह, संगत सतह, ठीक है। ये रहा आपका पासा, यानी दो पासे दिए गए, दो पासे दिए गए और आपसे पूछा गया चार का विपरीत, चार का विपरीत, चार का विपरीत, या आपसे पूछा गया तीन का विपरीत, या आपसे पूछा गया दो का विपरीत। इसमें ऐसे प्रश्न पूछेगा कि जब संगत सतह पे अंक समान दिखे, ठीक है, संगत सतह, आप देखते हैं कि आपका ऊपरी सतह, ये दाईं सतह और ये आपकी बाईं सतह, तो इसकी भी ये ऊपरी सतह हो गई और ये दाईं सतह हो गई और ये आपकी बाईं सतह हो गई, ठीक है। अब दो पासे दिए गए, आप देख रहे हैं कि जो ऊपरी सतह पे अंक है वही इसके भी ऊपरी सतह पे अंक है, ठीक है, यानी इस पे भी चार और इस पे भी चार, ठीक है। तो चार का विपरीत क्या होगा, चार का विपरीत क्या होगा, तो चार का विपरीत वही अंक हो जाएगा जो दोनों पासों में नहीं दिख रहा, जो दोनों पासों में नहीं दिख रहा, तो दोनों पासों में कौन सी सतह नहीं दिख रही है, यानी एक वाली सतह नहीं दिख रही है, तो यानी चार का विपरीत क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। अब रही बात तीन का विपरीत पूछा जाए, तीन का विपरीत पूछा जाए, ठीक है, तीन का विपरीत पूछा जाए तो आप कहेंगे बाईं वाली बाईं सतह के विपरीत और दाईं वाली दाईं सतह के विपरीत। ठीक है, तो आप देख रहे हैं तीन का विपरीत क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, और दो का विपरीत क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा। तो आप जब संगत सतह पे अंक समान दिखे तो आप चुटकियों भर में ऐसे सवालों को कर सकते हैं कि अगर संगत सतह पे अंक समान हो और समान वाले का ही विपरीत पूछा जाए तो आप दोनों पासों को कंपेयर करिएगा, जो अंक ना दिखे वही उसका विपरीत हो जाएगा। ठीक है, और रही बात किन्हीं भी सतह का विपरीत पूछ ले, जैसे इस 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 सतह पे जो अंक हो उसका विपरीत पूछ ले, तो इस सतह का इस सतह से और ये सतह ये सतह से विपरीत हो जाएंगे। ठीक है, अब हम अगले पॉइंट पे चलते हैं। चलिए दोस्तों, हम देखते हैं दूसरा पॉइंट आपका, दूसरा पॉइंट क्या बनता है, दूसरा पॉइंट आपका क्या बनता है। तो जब जब किन्हीं दो सतहों का, किन्हीं दो सतहों का अंक समान हो, किन्हीं दो सतहों का अंक समान हो, तो कुछ इस तरीके से आपको सामने दिखेंगे, दो पासे दिए होंगे, दो पासे आपको दिए होंगे, ठीक है, इस पे ठीक है, कुछ इस तरीके से आपको पासा दिया होगा। ठीक है, और पूछा जाएगा पाँच का विपरीत, पूछा जाएगा पाँच का विपरीत, या फिर पूछा जाएगा तीन का विपरीत, फिर पूछा जाएगा तीन का विपरीत, या फिर पूछा जाएगा चार का विपरीत। ठीक है, किसी भी सतह का विपरीत ये पूछ सकता है। ठीक है, तो आप देख रहे हैं ये नियम कहता है कि जब किन्हीं दो सतहों का अंक समान हो, जब किन्हीं दो सतहों का अंक समान हो तो जो सतहें बच रही हैं, जो सतहें बच रही हैं वह एक दूसरे के विपरीत हो जाएंगी। तो यानी ये देखिए चार और तीन इसमें, चार और तीन इसमें, ठीक है, चार और तीन इसमें, चार और तीन इसमें, कौन कौन सी सतह बच रही है, दो और पाँच बच रही है। तो यानी पाँच के विपरीत क्या हो जाएगा, दो, और दो के विपरीत क्या हो जाएगा, पाँच। तो यहाँ से पाँच का विपरीत निकल के आ गया दो। अब रही बात बाबू, पूछ लिया कि तीन का विपरीत क्या होगा, तीन का विपरीत क्या होगा, जबकि इसमें दो सतहें कॉमन है, दो सतहें कॉमन है यानी समान है। तो आप देख सकते हैं, तो अगर जो सतहें समान दिखें, अगर उन उनमें से किन्हीं का भी विपरीत पूछा जाए, उनमें से किन्हीं का भी विपरीत पूछा जाए, तो जो सतहें नहीं दिख रही हैं दोनों में, जो सतहें दोनों में नहीं दिख रही हैं उनमें से कोई भी उनका विपरीत हो सकता है। तो यानी एक एक नहीं दिख रहा और दूसरा आपका छः नहीं दिख रहा, ठीक है, एक या छः, तो यानी तीन का विपरीत एक भी हो सकता है और छः भी हो सकता है, तो हम क्लियर नहीं कर सकते। तो यानी ऑप्शन में होगा आपका एक या छः। उस तरीके से पूछेगा चार का विपरीत, जबकि चार और तीन दोनों भी समान हैं दोनों पासों में, ठीक है, तो चार का विपरीत भी यही हो जाएगा एक या छः, ठीक है, एक या छः। तो रही बात दूसरे पॉइंट में हम बात किए, तीसरे पॉइंट की तरफ चलते हैं। हाँ दोस्तों, हम इसके तीसरे टाइप पे चलते हैं कि जब किन्हीं भी सतह का, जब किसी भी सतह का, किसी भी सतह का अंक समान ना हो। अब क्या करेंगे बाबू, ये तो बहुत गंभीर समस्या है कि अभी तक आपको दो टाइप मिले जिसमें संगत सतह के अंक समान थे, दूसरा टाइप आपका मिला कि किन्हीं दो सतहों का अंक समान था, ये तो तीसरा मिल रहा है कि किन्हीं भी सतह का अंक समान ना हो। तो आप देखते हैं ऐसा, आप इसमें थोड़ा सा हम नोट लिखवाएंगे अभी, छः चार दो, और रही बात एक तीन पाँच, ठीक है, ये आपके बनेंगे। अब थोड़ा देखिएगा, जब किसी भी सतह का अंक समान ना हो, इसमें आप क्या करेंगे, तो इसमें थोड़ा सा नोट करिएगा, नोट में लिख लीजिएगा बाबू। नोट में आपको क्या लिखना होगा, नोट में लिखना होगा कि जब किन्हीं दो पासे दिए हों, ठीक है, या जब पासे की दो स्थिति दी गई हो, ठीक है, और कोई भी सतह समान ना दिखे, तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, मानकता की जांच करेंगे, मानकता की जांच करेंगे, मानकता की जांच करेंगे, मानकता की जांच करेंगे।
और जांच करने पर अगर ये मानक विधा काम कर गया, मानक वाला नियम काम कर गया, तो आप सीधा सा कह सकते हैं कि ऊपर वाला ऊपर के विपरीत और दाएं वाला दाएं के विपरीत और बाएं वाला बाएं के विपरीत, ऐसा आपका हो जाएगा। तो आप चलें पहले मानकता का नियम का जांच करें। तो आप देखें छः प्लस दो जोड़ने पे आठ प्राप्त होगा, दो और चार जोड़ने पे छः प्राप्त होगा और छः और चार जोड़ने पे दस प्राप्त हो जाएगा, यानी सात प्राप्त नहीं होगा। तो आपका पहला पासा कैसा पासा दिख गया? मानक पासा दिख गया। दूसरा पासा आप देखिएगा, एक प्लस पाँच जोड़ेंगे तो कितना होगा? छः हो जाएगा। पाँच प्लस तीन जोड़ेंगे तो आठ हो जाएगा, तीन प्लस एक जोड़ेंगे तो चार हो जाएगा। यानी ये दोनों पासे कैसे पासे हैं? मानक पासे हैं। ये दोनों पासे कैसे पासे हैं? मानक पासे हैं। हमने मानकता की जांच कर ली, हमने मानकता की जांच कर ली। अगर रही बात विपरीत की, रही बात विपरीत की, तो इसमें कैसे देखेंगे कौन किसका विपरीत होगा? तो ये इसके विपरीत हो जाएगा और ये आपका इसके विपरीत हो जाएगा और ये आपका इसके विपरीत हो जाएगा। यानी छः के विपरीत, छः का विपरीत, छः का विपरीत आपका एक होगा और दो का विपरीत, दो का विपरीत पाँच होगा। और रही बात चार का विपरीत, तो चार का विपरीत आपका तीन हो जाएगा। ठीक है, चार का विपरीत तीन हो जाएगा। और बाकी आप सिंगल सिंगल तरीकों से भी इसको हल कर सकते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि दोनों पासे कैसे पासे? मानक पासे हैं। दोनों पासे मानक पासे हैं और दोनों में कोई भी सतह कॉमन नहीं है। अगर कोई भी सतह कॉमन ना हो तो जिनका भी विपरीत पूछा जाए, यानी छः का विपरीत पूछा जाए तो आप सात में से छः माइनस करेंगे तब भी तो एक ही आएगा। ठीक है, अगर सात में से दो माइनस करेंगे तब भी तो पाँच ही आएगा। अगर आप सात में से चार को माइनस करेंगे तब भी तो तीन या तीन ही आएगा। ठीक है, तो आप इसको दो तरीकों से हल कर सकते हैं, लेकिन आपको दिखेगी कोई भी सतह समान ना हो तो आप सबसे पहले दोनों पासों को मानकता की जांच कर लेंगे और मानकता की जांच करने के बाद एक दूसरे का विपरीत आप आसानी से इसे निकाल सकते हैं। अब जो बहुत ही इम्पोर्टेंट और चौथा पॉइंट हम आपके सामने लेके आते हैं, क्योंकि अभी तक सारे बच्चे इस नियम को जानते हैं और अधिकतर पासों पे वही ही नियम लगता है। ठीक है, ऐसा नहीं चारों नियम लगते हैं लेकिन वो ज़्यादा नियम लगता है। ऐसा क्यों? क्योंकि बच्चों बच्चों को अधिकतर ज्ञान न होने के कारण वो केवल एक ही नियम से अधिकतर क्वेश्चन पासे के लगाते हैं, जबकि कहीं कहीं वह नियम काम नहीं करता। जैसे इस वाले नियम में वह नियम काम नहीं करता। ठीक है, तो हम चारों चारों नियम को पढ़ाएंगे। तीन नियम पढ़ा चुके हैं, चौथे पे चल रहे हैं हम आपके सामने। चौथा नियम आपका बनेगा चक्रीय या घूर्णन का नियम का नियम। ठीक है, चक्रीय या घूर्णन का नियम। तो आज हम इसे समझते हैं चक्रीय या घूर्णन का नियम क्या होता है। तो आप इसे देखिएगा, जब दो पासे दिए हों, जब दो पासे दिए हों और किन्हीं किन्हीं जब दो पासे दिए हों और किन्हीं भी सतह का अंक एक अंक समान दिखे, किन्हीं भी सतह का एक अंक समान दिखे, तो आप वहाँ पे चक्रीय या घूर्णन का नियम लगा सकते हैं। ठीक है, तो हम देखते हैं दो पासे आपके दिए गए हैं, दो पासे, एक पासे की दो स्थिति दी गई है। ठीक है, चलिएगा देखते हैं, चार तीन दो, ठीक है, दो पाँच एक। ठीक है, अब आप देखिएगा, अब आप देखिएगा कि इसमें पूछ ले पाँच का विपरीत, पूछ ले पाँच का विपरीत क्या होगा। ठीक है, सवाल ऐसे दे दे, दो पासे दे दें तो एक पासे की दो स्थिति दे दें। ठीक है, और अब आप देखेंगे कि इसमें ना संगत सतह वाला नियम लगेगा, ना किन्हीं दो सतहों के नियम वाला नियम लगेगा, ना तीसरा वाला नियम लगेगा। अब ये चौथा नियम लगाना है आपको। चौथा नियम क्या है? चक्रीय या घूर्णन का नियम। चक्रीय या घूर्णन का नियम होता क्या है, तो आप इसे देखेंगे, जो आपकी घड़ी होती है, ठीक है, ये घूमती है क्लॉकवाइज, ये घूमती है क्लॉकवाइज। ठीक है, घड़ी आपकी क्लॉकवाइज यानी दक्षिणावर्त दिशा में घूमती है। ठीक है, दक्षिणावर्त दिशा में घूमती है। तो आप इसे चाहे दक्षिणावर्त घुमाइए और चाहे आप इसे वामावर्त घुमाइए, तो ज़्यादा आसान हम दक्षिणावर्त ही घुमाते हैं। ठीक है, देखते हैं कि अब आप देखेंगे कि इन पासे में और इस पासे में कौन सी सतह है जिसके अंक समान है, यानी एक ये सतह और ये एक ये सतह। ठीक है, ये सतह और ये सतह दोनों सतहों पे कौन से अंक हैं? दो, दो वाले अंक हैं। तो ठीक है, अब इसे आप क्लॉकवाइज घुमाइएगा, दो के बाद क्या आएगा? तीन, दो के बाद तीन और फिर चार, यानी आप नीचे लिखिएगा दो तीन चार, दो तीन चार। अब यहाँ से भी दो ही से घुमाना है, अगर दो से आप इसको घुमाएं तो यहाँ पे भी दो ही से घुमाना है। तो दो के बाद यहाँ क्या आएगा? पाँच, और पाँच के बाद क्या आएगा? एक। तो यानी दो के बाद पाँच और पाँच के बाद एक, ठीक है। दो तीन दो तीन चार और फिर दो पाँच एक। अब आप देखिएगा, अगर तीन का विपरीत पूछे तो पाँच और पाँच का विपरीत पूछ ले तो तीन, अगर चार का विपरीत पूछे एक, अगर एक का विपरीत पूछ ले तो चार। उस तरीके से आप देखिएगा कि दो का विपरीत तो दो हो ही नहीं सकता, दो का विपरीत दो हो ही नहीं सकता। तो आप देखेंगे जो सतह नहीं दिख रही, जो सतह नहीं दिख रही वही दो का विपरीत हो जाएगा, यानी दो का विपरीत हो जाएगा क्या, छः, ठीक है। दो का विपरीत आपका छः हो जाएगा। तो यानी यहाँ पाँच का विपरीत पूछा तो पाँच का विपरीत क्या हो जाएगा, तीन, ठीक है। आज हमारी क्लास यहीं तक है, ठीक है। हम आगे आपको जब पासे की तीन स्थिति दी गई, तीन या चार या पाँच स्थिति दी गई हो, या पासा हम प्रसारित करना सिखाएंगे और पासे को भरना भी सिखाएंगे, ठीक है। अभी इसमें तीन पॉइंट बचते हैं, तीन टाइप के, हम अगली क्लास में इसे ख़त्म कर देंगे, ठीक है। और अच्छे से समझ में आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा, ठीक है। धन्यवाद।